नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के नोटिफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करनी चाहिए, जानने की कोशिश करेंगे कि ये फॉर्म आप लोग को फिल करना चाहिए या नहीं फिल करना चाहिए, किन बच्चों को इस फॉर्म को फिल करना चाहिए और इस फॉर्म को फिल करने का कितना फ़ायदा हो सकता है। तो इन सभी चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जो जानने की कोशिश करते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के इससे नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि क्लर्क के Group C के, के लिए एक नोटिफिकेशन आया हुआ है। Central general central service group C non gazette non ministerial post के लिए एक वैकेंसी आया हुआ है, ठीक है ना, जिसे आईबी ने रिलीज़ किया है। और इसका जो इम्पोर्टेंट डेट है पहले उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ से जल्दी हम देख लेते हैं, जल्दी से देख लेते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, जो कि आप लोगों को पता भी होगा। यहाँ पे देखिएगा जो पहला डेट है नोटिफिकेशन का तो आ चुका है। एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हो चुका है? 19 दिसंबर से, और कब तक चलेगा? 9 दिसंबर, 9 जनवरी 2021 तक आप एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं, जो पहला स्टेज होगा। उसके बाद यहाँ लास्ट डेट जो पेमेंट करने का है वो भी 9 दिसंबर, 9 जनवरी 2021 तक है। और last date of fee pay 12 जनवरी 2021, मतलब ऑफलाइन, ऑफलाइन आप 12 तारीख तक फिल कर सकते हैं, ऑनलाइन आप 9 जनवरी 2021 तक फिल कर सकते हैं। टीयर वन बाकी सब डिटेल अभी दिया नहीं गया है, बाकी सब डिटेल के बारे में कोई भी डेट यहाँ मेंशन नहीं किया गया है। अगर आगे बात करें वैकेंसी के बारे में तो आप लोगों को पता है कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा आया हुआ है। इस बार जो वैकेंसी है 2000 वैकेंसी है, तो वैकेंसी तो बहुत ज़्यादा वैकेंसी है और हर एक कैटेगरी में अच्छा वैकेंसी देखने को मिलेगा। जैसे देखिए आप जनरल कैटेगरी में 989, ओबीसी में 417, ईडब्ल्यूएस में 113, एससी में देखिएगा 360 और एसटी में देखिएगा एक, एक सौ इक्कीस वैकेंसी है। और यहाँ टोटल देखिएगा 2000 वैकेंसी है, ठीक है। तो अगर हम वैकेंसी तो बहुत है दोस्तों, ठीक है ना, तो इस फॉर्म को आप लोगों को फिल करना चाहिए क्योंकि आईबी इतना वैकेंसी कभी निकालता ही नहीं है। ऊपर से क्लर्क का ये फॉर्म है, Group C level का पोस्ट है, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन का लेवल होंगे वो उतने ज़्यादा हार्ड नहीं होंगे, मतलब क्वेश्चन का लेवल एसएससी जैसा ही होगा। जो जो एसएससी सीजीएल का एग्जाम होता है उससे लेवल हो सकता है थोड़ा कम हो, ठीक है। यहाँ पे स्केल देखिएगा दोस्तों कितना अच्छा पे स्केल है। यहाँ पे देखिएगा पे स्केल, यहाँ देखिएगा कितना अच्छा पे स्केल यहाँ दिया हुआ है, चौवालीस हज़ार नौ, मतलब चौवालीस हज़ार नौ सौ, मतलब सेवन्थ पे स्केल को यहाँ लागू किया गया है, ठीक है ना, सेवन्थ पे स्केल को यहाँ लागू किया गया है। और साथ में जितने भी अलाउंस मिलते हैं, जितने भी फैसिलिटी मिलते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वो सभी कुछ आपको मिलेगा, यहाँ देखने को मिलेगा। IB ACIO application fee यहाँ देखिएगा, सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी तो आपको लगेगा ही लगेगा और उसके साथ आपको पाँच सौ रुपये भी देना होगा, ठीक है। तो आपको अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको छः सौ रुपये लग जाएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन फ़ी पाँच सौ रुपये और जो एप्लीकेशन फ़ी है वो सौ रुपये है, मतलब टोटल आपको लग जाएगा छः सौ रुपये। बट अगर आप S C S T female category से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए केवल प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा जो कि है पाँच सौ रुपये। तो पाँच सौ रुपये आपको देना होगा जो कि प्रोसेसिंग चार्ज है, ठीक है।
उसके बाद आईबी के क्वालिफिकेशन के बारे में अगर बात करें तो ग्रेजुएशन बेसिस पे इस फॉर्म को निकाला गया है, जिसमें कंप्यूटर का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एज लिमिट 18 से 27 रखा गया। तो एज लिमिट जो होगा 18 से 27 है, वो अभी से कैलकुलेट किया जाएगा, जब भी फॉर्म निकला है उस डेट से कैलकुलेट किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये अच्छा चीज़ है। तो अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है 93 का होगा तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। 93 कब का? नवंबर, मतलब दिसंबर 93 का अगर होगा तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए, 93 दिसंबर के बाद कभी भी है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। 18 से 27 यहाँ एज लिमिट रखा गया। IB grade two selection process देखिएगा, सबसे पहला एग्जाम होगा tier one phase one, tier two phase two और टीयर थ्री थ्री फेज थ्री, मतलब तीन फेज में इसके एग्जाम को कंडक्ट कराया जाएगा। जिसमें टीयर वन में अगर हम बात करें तो टीयर वन में देखिएगा जीए का होगा, मतलब जनरल नॉलेज भी होगा, जनरल साइंस भी होगा, करंट अफेयर भी होगा, ठीक है। उसके बाद मैथ्स का होगा, मैथ्स से में, मैथ्स में जो बेसिक मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं वो होंगे, एडवांस के क्वेश्चन कम देखने को मिलेंगे। न्यूमेरिकल रीजनिंग होगा, यहाँ पे रीजनिंग से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, English से भी पूछा जाएगा और जनरल स्टडी से भी पूछा जाएगा। मतलब जीए ही हो गया जनरल स्टडी का मतलब। यहाँ चार सेक्शन को कवर किया जाएगा। सेम एसएससी वाला पैटर्न होने वाला है। एक घंटा साठ मिनट सौ क्वेश्चन आपको बनाना है, एग्जाम होगा ऑनलाइन, ठीक है ना। पहली बार एग्जाम ऑनलाइन होगा यहाँ पे। आगे अगर हम बात करें फिर टीयर टू में क्या होगा, आपको एसे लिखना होगा जो कि बहुत ही आसान दिया जाएगा, एक घंटा समय दिया जाएगा एसे और कॉम्प्रिहेंशन राइटिंग के लिए। राइटिंग सेक्शन के लिए पचास नंबर यहाँ कवर किया जाएगा, जिसके लिए एक घंटा आपको दिया जाएगा और टोटल पचास नंबर एक घंटे में आपको करना है, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है टीयर टू, ठीक है। टीयर टू आप कर सकते हैं, केवल आपका फॉर्मेट अच्छा होना चाहिए और बेसिक ग्रामर आपका अच्छा होना चाहिए, तो आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इंटरव्यू में क्या होगा, सौ नंबर का इंटरव्यू आपका होगा यहाँ पे आईबी के Group C के पोस्ट के लिए सौ नंबर का इंटरव्यू होगा। Candidate appearing in interview may be subjected psychometric aptitude test which will be part of the interview. तो साइकोमेट्रिक भी हो सकता है, एप्टीट्यूड भी टेस्ट भी हो सकता है इंटरव्यू में, ठीक है ना। तो ये करवाया जा सकता है, आईबी ने पहले ही आपको बता दिया। तो आईबी के बारे में जो डिटेल था मैंने बता दिया। अब सवाल ये है कि इस फॉर्म को फिल करना चाहिए या नहीं, या नहीं फिल करना चाहिए। तो मैं बोलूँगा कि इस फॉर्म को फिल कीजिए, क्योंकि अगर इस फॉर्म को आप फिल करते हैं तो एसएससी एलडीसी का तैयारी हो जाएगा आपका, एसएससी जो हायर सेकेंडरी लेवल है उसका भी तैयारी हो जाएगा और उसके बाद आपका सीजीएल का भी तैयार आपका हो ही जाएगा। साथ में आप Railway में तीन सब्जेक्ट तो कीजिएगा ही, जैसे जीए कीजिएगा, जनरल अवेयरनेस करना है आपको, सामान्य अध्ययन, उसके बाद मैथ्स भी करना है और उसके बाद रीजनिंग भी करना है। तो Railway के लिए अगर आप तैयारी करते हैं तो तीन सेक्शन तो आपका यहीं पे तैयार होता है और केवल आपको English ऐड करना होगा जो कि एसएससी के एग्जाम में पूछा जाता है। तो मुझे लगता है कि अगर आप Railway एसएससी की तैयारी करते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए, और अगर आप बैंकिंग की तैयारी करते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कीजिए, क्योंकि दोनों का एग्जाम पैटर्न सिलेबस दोनों का अलग हो जाएगा। तो जो बच्चे प्रॉपर Railway एसएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है। आपको एक मौका मिला है आईबी में जाने का, तो इससे अच्छा मौका अब नहीं मिलेगा आपको। इतना वैकेंसी आज तक निकाला नहीं था आईबी ने, अभी पहली बार आईबी ने इतनी वैकेंसी निकाली है एक साथ, तो ये मौका जो आपके पास है ना, बहुत अच्छा मौका है दोस्तों। और इस फॉर्म को फिल करने के लिए कोई भी डाउट होगा, जैसे यहाँ सेंटर देखिए, एग्जाम सेंटर आपके होम सिटी में भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना, होम सिटी में भी यहाँ देखने को मिल जाएगा। सभी जगह नहीं दिया गया है, सभी स्टेट को कवर नहीं किया, किया गया है, मुझे लगता है सभी स्टेट को कवर किया गया। जैसे मैं झारखंड से बिलोंग करता हूँ तो देखिए बोकारो जिस सिटी में मैं रहता हूँ, धनबाद, हजारीबाग, जमशेदपुर और रांची, तो जो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं इन्हीं सिटी में होते हैं। तो यहाँ पे सभी सिटी को कवर किया गया है। तो ये भी अच्छी बात है कि आपको कहीं दूर नहीं जाना होगा। आप अगर बोकारो मतलब होम सिटी से बिलोंग करते हैं तो आपका एग्जाम कहाँ पे होगा, होम सिटी में ही होगा। तो इतना अच्छा मौका आपको फिर कभी नहीं मिलेगा, इससे मौके को हाथ से नहीं जाने दीजिए। बहुत अच्छा मौका है दोस्तों आईबी में जाने का। कोशिश कीजिए कि अटेम्प्ट मैं बता दूं, इसमें अटेम्प्ट अगर आपको करना होगा तो कोशिश कीजिए कि 90 प्लस क्वेश्चन आप बना के आइए, 90 प्लस क्वेश्चन आप बना के आइए, पचासी, पचासी प्लस स्कोर करने का कोशिश कीजिए, क्योंकि आपको आईबी में जॉब करना है। आईबी में जॉब करना है तो आपको कुछ अलग साबित भी करना होगा, तो आपको कुछ हाई स्कोर लाना भी होगा। क्योंकि अगर आप Railway एनटीपीसी में 85 लाने का सोच सकते हैं तो आईबी में भी आप 80-85 लाने का सोच सकते हैं। सोचना ही होगा, तभी आपका इसमें आसानी से सिलेक्शन हो पाएगा। और जो इस फॉर्म का लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर डायरेक्ट आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और कोई भी दिक्कत होगा, कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। और इसके सिलेबस के बारे में अगर बताऊं तो सेम Railway एसएससी के जैसा ही इसका सिलेबस होने वाला है और कुछ भी अलग नहीं होने वाला है। तो Railway एसएससी की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं वो इस एग्जाम को आसानी से क्रैक कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.